इस चैनल पर स्वागत है। देखिए, नीट यूजी 2022 की काउंसलिंग को लेकर इस सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ा ऑर्डर निकला है जो एमसीसी को ऑर्डर किया गया है। इस वीडियो में पूरी तरह से हम जानेंगे कि नीट यूजी की काउंसलिंग को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्या बातें कही है एमसीसी को। और दूसरी सबसे बड़ी अपडेट दिया है कि आपको राउंड वन और राउंड टू की जो काउंसलिंग में भाग ले रहे हैं या स्टेट कोटा में एडमिशन लेना है तो किस तरह से एक नए रूल को लेकर एमसीसी के द्वारा से एक बड़ी अपडेट निकल कर सामने आया, वो मैं आपको यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। सो गाइस, वीडियो के साथ जरूर बने रहिएगा। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर रखो, बेल ऑप्शन कर लो, ताकि सही अपडेट आपको नीट की काउंसलिंग को लेकर सारी अपडेट आपको इस चैनल पर मिलता रहता है। देखिए, यहाँ पर पीजी स्टेट काउंसलिंग 2000 MCC ask state the follow schedule ratified by the Supreme Court. State like Uttar Pradesh को खास करके केरला, वेस्ट बंगाल, कर्नाटक, हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड, बिहार, एमपी को कहा गया है have start either PG या यूजी काउंसलिंग। यहाँ पर पूरी बात आपको इस जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा उसके बाद जो है अपडेट सामने निकल कर आ गया। हर स्टेट की नोटिफिकेशन जारी हो गई और एमसीसी के द्वारा भी एक नोटिस जारी किया गया है, वो आपके साथ यहाँ शेयर कर दे रहा हूँ। देखिए, ये एमसीसी के द्वारा से ये नोटिस जारी की गई थी, वो मैं बता रहा हूँ। साथ ही साथ राउंड वन राउंड टू में कौन सीट छोड़ सकते हैं, क्या नया रूल्स आ गया है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए, kindly attention the state authorities the institute the participate in UG counselling 2022 are inform as under in in reference to the order date 21 October 22 passed by Honorable Supreme Court of India miscellaneous application number this, uh, पूरा दिया हुआ डिटेल आप देख सकते हैं। NEET UG counselling for all India counselling as well state counselling. यहाँ साफ साफ कहा गया है कि किसी भी अवमानना से, यानी कोई स्टेट और एमसीसी में ऑल इंडिया कोटा में कोई टकराव ना हो, इसके लेकर एमसीसी ने एक साइड अपना एक नोटिस जारी करके साफ साफ कह दिया है कि जिस शेड्यूल से एमसीसी का जो साइड निकल चुका है या जो शेड्यूल से एमसीसी काउंसलिंग करा रही है उसी हिसाब से आप भी स्टेट भी कराना शुरू कर दीजिए। उन्होंने कहा state the counselling authority the request to follow the schedule given below in the letter in the spirit order the come. जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर निकला है कि एमसीसी जो अपने अनुसार जो काउंसलिंग करा रही है, जो शेड्यूल निकाल रखी है, वही इस हिसाब से आप भी अपने डेट को एडजस्टमेंट कर ले, ये बात कही और लेटर एमसीसी ने भी इंक्लूड इस लेटर में कर दिया। अब एक नई रूल आया है, वो मैं आपको यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ। देखिए, यहाँ नोटिस में अटेंशन अर्जेंट नोटिस है कैंडिडेट, कैंडिडेट्स एंड कॉलेज दोनों को बताया गया है कि round one UG counselling 2020 reporting schedule end of the 28 अक्टूबर को हो रहा है। ये सबसे बड़ी बात आप जानते हैं। Inform candidate can resign the seat of round one till the 5 PM of first November 2020। देखिए, यहाँ साफ साफ कहा गया है कि अगर फर्स्ट राउंड का आप सीट जो भी आपको अलॉटमेंट किया गया है तो वो 5 बजे तक 1 नवंबर 2022 5 बजे तक आप इसे रिज़ाइन कर सकते हैं।
After which they will be the consider as the round two. इस फिर उसके बाद आप राउंड टू में कर सकते हैं। और सेम रूल जो है, same rule will be apply them application for round two counselling. Round two के जो काउंसलिंग के लिए सेम रूल आपको अप्लाई, यानी अगर राउंड वन में, जिसको हम मैंने कई बार बताया कि फ्री एग्जिट है, तो राउंड वन फ्री एग्जिट है, राउंड टू नहीं होता है। तो इसलिए आप राउंड वन में अगर सीट जो कॉलेज मिल चुका है उसको आप शाम पाँच बजे तक एक नवंबर 2022 को आप इसको छोड़ सकते हैं। यहाँ पर अगर आप इसको बढ़ेंगे तो यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है, एकदम एक एक पॉइंट को समझिएगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है लेकिन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Candidate are advise ensure that the resignation letter is the generate online through MCC के द्वारा। अगर आप कैंसिल कराना चाहते हैं तो आप जिस कॉलेज में आपको अलॉटमेंट मिली है उस कॉलेज में आप जाएंगे, वहां पर आप बताएंगे कि हम राउंड वन में जो कॉलेज अलॉटमेंट है उसे कैंसिल करना चाहते हैं, रिजाइन करना चाहते हैं, तो MCC के प्रोवाइड जो पोर्टल है उसी पर कॉलेज वो रिजाइन कर देगी और ऑनलाइन ही रिजाइन हो जाएगा, फिर आपको उस सीट पर कोई दावादारी नहीं होगा। उसके बाद candidate will be the deem copy occupy the seat still, खाली हो जाएगा। Rule two will be apply, rule round two के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। Any letter and the resignation letter generate through the online portal will not consider resignation letter in the case candidate the resigning by the sending email to college should make the sure the receiving resignation letter generate through the online portal. जैसे MCC के पोर्टल से ही आपको रिजिग्नेशन लेटर आपको मिल जाएगा और कॉलेज के द्वारा होगा। पहले आपको कॉलेज जाना होगा जहां आपको राउंड वन में सीट अलॉटमेंट हो चुका है। In this candidate is given the upgradation of round two to participate in the round two counselling but not upgrade. यहाँ पर क्या है कि वह कैंडिडेट जैसे कि हमारे अपग्रेड राउंड अपग्रेडेशन में दिया है राउंड टू में, तो participates in round two, round two में पार्टिसिपेट किया है काउंसलिंग में, लेकिन वो अपग्रेड में नहीं दे सकते हैं। ये सब छोटी छोटी पॉइंट को बेहद ज़रूरी है, मैंने इसके बारे में कई बार आपको ये बताया है। यहाँ देखिए round one join candidate who neither participate in round two और nor resign the seat of the, देखिए ध्यान से सुनिएगा, जो कैंडिडेट राउंड वन ज्वाइन कर चुके हैं तो वो राउंड टू में पार्टिसिपेट ना कर सकते हैं ना सीट को छोड़ सकते हैं। ठीक है, ये बात भी ध्यान से समझने वाली बात है। यहाँ आप ऑफिशियल वेबसाइट से भी आप पूरी तरह से जाकर देख सकते हैं, लेकिन राउंड वन का अगर सीट आप छोड़ना चाहोगे तो छोड़ सकते हैं, अलॉटमेंट कर सकते हैं। स्टेट में भी आप काउंसलिंग में मान लीजिए कोई बच्चा ये कह रहा है कि मान लीजिए राउंड वन में मुझे एक्स कॉलेज मिल गया और स्टेट काउंसलिंग में उसको वाई मिला है, ये राउंड वन में, तब वो क्या कर सकता है, राउंड वन का एक्स कॉलेज को ड्रॉप कर सकता है और आप आगे बढ़ सकते हो। और राउंड टू में अगर आपको जो भी कॉलेज सीट मिल जाएगा वहाँ आपको हर हाल में एडमिशन लेना होगा। तो इन सभी छोटी छोटी बातों के बारे में अगर आप सही जानकारी पाना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल नोटिफिकेशन कर लो ताकि सही अपडेट आपको मिलता रहे। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।